सर्व संपत्ति युक्त, हर प्रकार के धन धान्य से युक्त होता है जातक। कब? जब जन्म कुंडली में धन भाव का मालिक देवगुरु बृहस्पति के साथ स्वराशि का हो अथवा केंद्र में स्थित हो। नोट करिए, द्वितीय भाव का स्वामी द्वितीय भाव में ही देवगुरु बृहस्पति के साथ हो, स्वराशि का हो अथवा केंद्र में स्थित हो। कुंडली में जो केंद्र के घर हैं 1 4 7 10, इनमें स्थित हो तो जातक महान धनवान और सर्व संपत्ति से युक्त होता है। सामान्य है, देवगुरु धन के कारक हैं और धन भाव का स्वामी धन के कारक के साथ युति बना ले तो जातक हर प्रकार की संपदा से युक्त हो ही जाएगा।